तो दोस्तों देखिए निफ्टी में clear copy book triangle pattern बन चुका है, डिसेंडिंग triangle pattern ये बना है। और पहले भी मैंने दो तीन दिन पहले भी डिस्कशन किया था कि ये पैटर्न बन रहा है। और यहाँ पे देखिए मैं आपको पूरा triangle pattern को ट्रेड कैसे करते हैं पूरा चीज़ यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो देखिए लाइव एग्जांपल के साथ एक्सप्लेनेशन हो रहा है, तो मैं सोच रहा था कि triangle pattern पे एक वीडियो ही बनाऊँ, तो देखिए लाइव में दिख गया तो पूरा समझिए। देखिए निफ्टी में ये देखिए काफ़ी दिनों से आवरली चार्ट में एक डाउन ट्रेंड दिख रहा है। ये डाउन ट्रेंड भी मैंने आपके साथ डिस्कस किया है, लेकिन देखिए अब यहाँ पे जो रेंज आया सब रेंज में हर एक चीज़ डिस्कस किया है कि देखिए क्या हुआ कि फर्स्ट टाइम जब यहाँ से यहाँ तक का ये मूव आया, ये देख रहे हैं आप, उसके बाद क्या हुआ कि प्राइस में एक करेक्शन आया और करेक्शन के बाद देखिए यहाँ से फिर से सपोर्ट ले लिया और ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस जितने भी हैं सब मैंने आपके साथ डिस्कस किया है। उसके बाद फिर से एक बाउंस आया और फिर से यहाँ से देखिए रेजिस्टेंस ले लिया और फिर से यहाँ से नीचे की तरफ फॉल आ गया और फिर से क्या हुआ कि ऊपर की तरफ ही आ गया। तो ये आप देख रहे हैं क्या हो रहा है कि प्राइस यहीं से आपका एक बार नीचे आया, सपोर्ट से लिया, फिर बाउंस आया, फिर से लिया और आप क्या देख रहे हैं कि असेंड असेंडिंग और डिसेंडिंग ट्रायंगल, असेंडिंग ट्रायंगल इसके जस्ट अपोजिट होगा और ये देखिए डिसेंडिंग है, क्योंकि देखिए इसमें हो क्या रहा है आपको दिख रहा है कि ऊपर से नीचे आया फिर ऊपर गया तो ये हाई थोड़ा सा नीचे बनाया, लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि जब ये नीचे आया तो फिर उसी लो के आसपास में आया, सेम लो बना, फिर से हाई बनाया, फिर से लो बनाया, फिर से हाई बनाया, लेकिन हाई कंटिन्यूसली आपका नीचे की तरफ आ रहा है और लो एक ही जगह पे खड़ा है। तो ये एक डिसेंडिंग ट्रायंगल यहाँ पे बन चुका है। अब इसमें क्या होगा कि जैसे ही कोई ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन यहाँ से होते हैं, ठीक है, ब्रेकडाउन पे अच्छा मूवमेंट मिलेगा क्योंकि जब ब्रेकडाउन होगा तो ये स्ट्रेट इस टाइप से नीचे की तरफ गिर जाएगा और अगर इसको ऊपर की तरफ ब्रेकआउट अगर होगा तो इसमें आपको उतना स्ट्रेट मूवमेंट नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी मिलेगा क्योंकि देखिए पैटर्न तो होता है। तो जी काफ़ी दिनों से ये देखिए इसका पूरा साइकोलॉजी को मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे देखिए क्या होता है कि ये जो पैटर्न बनाया यहाँ पे रेंज बनाया, काफ़ी लोग यहाँ पे बाइंग सेलिंग करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सब कंफ्यूज है। ये triangle pattern का एक ही खासियत होता है कि सब कंफ्यूजन होता है। आपको रेजिस्टेंस पे जब प्राइस आएगा, जैसे ये सब जोन पे आएगा, तो आपको लगेगा कि अब तो ये निकला ऊपर की तरफ, लेकिन ये कहीं नहीं जाएगा और यहीं पे रहेगा, ये खड़ा रहेगा प्राइस, ठीक है। तो इस प्रकार का स्ट्रक्चर में क्या होता है कि आपको कब ट्रेड करना है, intraday का एक ट्रेडिंग सेटअप भी मैं आपको बता रहा हूँ। intraday में यहाँ पे एक ट्रेड भी मिला था। इसके अलावा यहाँ पे पूरा कंफ्यूजन है, आपको यहाँ पे रेजिस्टेंस पे सेल और सपोर्ट पे बाय करना होता है, क्योंकि देखिए काफ़ी ज़्यादा या बहुत चार पाँच अटेम्प्ट हो चुके हैं, तो अब जिधर की तरफ ब्रेकआउट आएगा तो ट्रेड बनेगा। लेकिन इससे पहले यही चीज़ें होती है कि आपको जैसे ही रेजिस्टेंस पे आया तो आपको सेल करना है। यहाँ पे भी कर सकते हैं, लेकिन अब स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा। जैसे कि आज के पाँच मिनट के चार्ट पे ही हम देख लेते हैं, तो निफ्टी के पाँच मिनट के चार्ट को अगर मैं ओपन करूँ आपके साथ, तो यहाँ पे आपको क्या दिखाई देगा कि यहाँ पे एक हमें एक सेलिंग का पैटर्न दिखाई दिया था। कहाँ पे दिखाई दिया था अभी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। देखिए ये एक अप trending मूव आया यहाँ पे, ये देखिए एक अब trending मूव आया। अब trending मूव आने के बाद देखिएगा यहाँ पे क्या हुआ, एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन ऑलरेडी हमारा पहले से आवरली चार्ट पे दिख रहा है। अब यहाँ पे एक आपको हेड एंड शोल्डर पैटर्न दिखाई दे रहा होगा। देखिए यहाँ पे एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना था और जैसे ही इस पैटर्न का ब्रेकडाउन हुआ नीचे की तरफ, देखिए यहाँ पे ये जो ब्रेकडाउन लेवल है इसके नीचे देखिए प्राइस आराम से नीचे की तरफ आ गया। और ये जो टारगेट है इस पूरा इसको आप कैलकुलेट करके देखिएगा तो एग्जैक्टली वहीं से आके ये घुमा है। तो ये intraday के लिए सेटअप होता है, कोई रेजिस्टेंस जोन पे मिल जाए या फिर सपोर्ट पे देखिए यहाँ पे बाइंग के पैटर्न मिले थे, तो सपोर्ट पे बाइंग के पैटर्न और रेजिस्टेंस पे सेलिंग के पैटर्न जो मैं बार बार बता रहा हूँ वही चीज़ यहाँ पे भी फॉलो करना है, तो कुछ नहीं है। अब banknifty के चार्ट पे देखते हैं, देखिए ये एक अच्छा मूवमेंट आ गया। फिर भी देखिए अभी जब देखिए बड़ा मूवमेंट कब आएगा मार्केट में, जब ये जो triangle pattern मैंने आवरली चार्ट में बताया उसका ब्रेकआउट होगा तभी मिलेगा, अदरवाइज बड़ा मूवमेंट नहीं मिलेगा। ये छोटे छोटे मूवमेंट आपको trade करने पड़ेंगे। banknifty में लगभग सेम टाइप के बड़े टाइम फ्रेम में ट्रिएंगल ही बना है तो कंफ्यूजन बरकरार है, लेकिन छोटे टाइम फ्रेम में देखिए थोड़ा सा banknifty में बुलिशनेस दिख रहा है तो उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। बेरिश भी हो जाएगा तो उसको भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन देखिए चीज़ों को समझना ज़्यादा ज़रूरी होता है कि कहाँ पे क्या चीज़ होने वाला है। अब देखिए banknifty में डेली चार्ट में क्या दिख रहा है कि देखिए बार बार ऊपर के लेवल को अटेम्प्ट कर रहा है, और अगर इसका आवरली चार्ट में कर ले रहा हूँ, एक मिनट, जब मैं आवरली चार्ट में दिखाऊंगा आपको थोड़ा सा और ज़्यादा क्लियर समझ में आएगा। देखिए आवरली चार्ट में क्या हुआ कि ये देखिए ऊपर वाला जो रेजिस्टेंस लेवल है ना, यहाँ पे ये जो रेजिस्टेंस लेवल है इसके ऊपर निकलता है तो भी प्राइस एक triangle pattern को भी तोड़ने की कोशिश करेगा, लेकिन मिनिमम टारगेट हमारा triangle pattern का ये जो रेजिस्टेंस लेवल है यहाँ तक रहेगा, और नीचे जब तोड़ता है तब तो वो कंटिन्यू ट्रिएंगल का ब्रेकडाउन हो ही जाएगा। लेकिन यहाँ पे banknifty में थोड़ा सा अगर इस लेवल का ध्यान रखिए, ये जो लाइन है इसका बयालीस हज़ार से ऊपर का लेवल है, आप इसको आप अपने इस वीडियो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा अभी क्या लेवल है, आप ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके देखिए। मैं आपको स्ट्रक्चर को समझा रहा हूँ, समझ जाइए, खुद से ट्रेंड लाइन ड्रॉ कीजिए, trade कीजिए, मजा आता है, लेकिन सिस्टम होना चाहिए। देखिए जैसे यहाँ पे देखिए ये पैटर्न बना है ना, इस पैटर्न का ब्रेकआउट होगा तो आपको स्ट्रेट मूवमेंट मिलेगा। ये सेम टाइप से triangle pattern जो बना है उसका ब्रेकआउट होगा तो स्ट्रेट मूवमेंट मिलेगा, तो उसको आप अगर पकड़िएगा तो ऐसे ट्रेडर आपको ज़्यादा प्रॉफिट होगा। बाकी कोई भी अगर लाइव मार्केट में कोई अपडेट आता है तो मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर शेयर कर दूंगा।